नमस्कार, BOLTA BIHAR NEWS MEDIA में आपका स्वागत है। एक ही रात में चोरों ने तीन घर में चोरी किया। उक्त घटना बेलदौर थाना क्षेत्र के सकरोहर पंचायत के कुराहा वासा गांव में बीते रात्रि चोरों ने उक्त घटना को अंजाम दिया है। मालूम हो कि उक्त मामले को लेकर परिजनों ने बेलदौर थाना अध्यक्ष को आवेदन देकर न्याय की गुहार लगाई है। बताते चले कि बेलदौर थाना क्षेत्र के सकरोहर पंचायत अंतर्गत कुराहा वासा निवासी पंकज शाह की पत्नी प्रमिला देवी, पड़ोसी मीरा देवी एवं दीपक शाह के घर में चोरी हुई है। इस संबंध में पीड़िता प्रमिला देवी ने बताया कि ठंड रहने के कारण सवेरे ही घर में सो गए थे, जिस कारण मेरे घर के दरवाजे को तोड़कर चोरों ने चोरी कर लिया। इस संबंध में उक्त महिला ने बताया कि मेरे घर में रखे बक्सा से नकदी करीब 55 हजार रुपया समेत जेवर जेवरात कपड़ा लत्ता लेकर चलते बने। जब सुबह हुआ तो किसी ग्रामीणों ने उक्त महिला का बक्सा बगीचा में देखा तो ग्रामीणों ने उसको सूचना दी। सूचना पाते ही उक्त महिला अपने सामान को उठाकर घर ले चले आए। वहीं दीपक शाह के बरंडे पर खड़ी साइकिल को चोरों ने ले लिया। उक्त व्यक्ति का दरवाजे पर का बल्ब खोलकर लेकर चलते बने। वहीं पड़ोसी मीरा देवी एवं गुंजन देवी के घरों में पीछे से चोर प्रवेश कर बक्सा तोड़कर नकदी करीब बीस हजार रुपया चांदी का कटोरा समेत जेवर जेवरात के साथ साथ कपड़े लत्ता ले लिया। वहीं चोरों की सूचना पर घर के परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। वहीं प्रमीला देवी का कहना है कि मेरा पति प्रदेश में रहकर अपने बाल बच्चे के शादी के लिए जेवर जेवरात का खरीदारी किए थे, लेकिन चोरों ने बीती रात्रि बक्सा बगीचे में ले, ले जाकर सभी सामग्री ले लिया। इस संबंध में थाना अध्यक्ष पंकज प्रकाश ने बताया कि सूचक के द्वारा आवेदन दी गई है, अपने अधीनस्थ कर्मी से मामले को छानबीन करवाकर दोषियों के विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी।